नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. अगर आज की डेट में आप सेक्टर डाइवर्सिफिकेशन का बेनिफिट उधर उठाना चाहते हो तो आप लोग यहां पर देखेंगे दोस्तों जो आयरन एंड जो Steel Sector है ना काफी तेज गति से इधर आगे ग्रो कर रहा है। यहां पर आप लोग देखोगे कि, कि इसके अंदर है ना एक स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम और साथ में दोस्तों एक बुलिश मोमेंटम का दौर इधर शुरू हो चुका है। और यहां पर दोस्तों जो मेटल सेक्टर है ना आने वाले समय में एक अच्छी खासी जो ग्रोथ पोटेंशियल यहां पर दिखाई दे सकता है। जब भी आप किसी कंपनी का प्राइस एक्शन चार्ट यहां पर देखो और आपको लग रहा हो कि कंपनी के अंदर एक स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम साथ में उसका प्राइस एक्शन मूवमेंट एक तेज गति के साथ है ना आगे बढ़ रहा, तो उसके पीछे नहीं यहाँ पर तीन मेन रीजन हो सकते हैं कि कंपनी यहाँ पर स्टॉक स्प्लिट से रिलेटेड कोई अपडेट लेकर आ रही है, या कंपनी ने यहाँ पर कोई नई एक्विजिशन की है, या प्रमोटर की शेयर होल्डिंग कहीं आपको बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, तो आप मान लीजिए कि बुलिश मोमेंटम का दौर है ना कंपनी के अंदर शुरू हो सकता है। इसी तरह का एक बुलिश मोमेंटम मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है fedders holding limited के अंदर। कंपनी ने यहां पर दोस्तों तीन बड़ी अपडेट आई है। साथ में आज की डेट में अगर आप इसका प्राइस एक्शन मूवमेंट देखोगे तो एक स्ट्रॉन्ग गति के साथ है ना यहां पर एक हाईली वॉल्यूम और साथ में यहाँ ना एक बुलिश मोमेंटम है ना अपवर्ड साइड इधर दिखाई दे रहा है। कंपनी का पूरा ओवरव्यू करेंगे, इसके लिए लेकर चलता हूं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, हर एक पॉइंट इधर बारीकी से क्लियर करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। तो fedders holding limited यहां पर ग्यारह सौ नौ रुपए पे आज इसने क्लोजिंग दिया है। यहां पर आठ परसेंट का जो अपर साइड मूवमेंट है ना आपको एक ही दिन के अंदर इधर दिखाई दे जाएगा। मार्केट कैप कंपनी का भी एक हजार आठ सौ छियानवे करोड़ इधर पहुंच गया। हाई इसने ग्यारह सौ चौसठ रुपए तक का लेवल इधर टच किया। स्टॉक का जो पी है यहां पर सत्रह के आसपास है, फेस वैल्यू इसकी दस रुपए। और अगर हम लास्ट के एक साल के अंदर दोस्तों इन्वेस्टमेंट के ऊपर रिटर्न देखते हैं तो यहां पर एक सौ बाईस परसेंट से ज्यादा जो रिटर्न है ना कंपनी ने अपने इन्वेस्टरों को बनाकर दिया। उन्नीस सौ इक्यानवे से कंपनी यहां पर मार्केट के अंदर काम कर रही है। कंपनी यहां पर जो Steel Sector और जो आयरन और जो माइनिंग के अंदर है ना यहां पर डील करती है, जिस वजह से दोस्तों मेटल सेक्टर के अंदर कंपनी ने अपनी अच्छी खासी जो छवि है ना धाक यहां पर भैया जमा कर रखी है। कंपनी की यहां पर मीडिया अपडेट भी है, जिससे आने वाले समय में एक प्राइस एक्शन के अंदर है ना एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम इधर देखी जा सकती है। कंपनी की बड़ी मीडिया अपडेट आई है। कंपनी यहां पर जो अपना स्टॉक है ना वो स्प्लिट करने जा रही है, जिसकी जो रिकॉर्ड डेट है वो बीस सितंबर दो हज़ार चौबीस इधर रखी गई है, जहां पर कंपनी के स्टॉक की जो फेस वैल्यू अभी दस रुपए है उसको स्प्लिट करके फेस वैल्यू एक के अंदर यहां पर कन्वर्ट करने वाली है। यानी कि भैया अगर आपके पोर्टफोलियो में इधर दस शेयर है तो सौ हो जाएंगे, सौ है तो हजार हो जाएंगे, हजार है तो यहां पर दस हजार हो जाएंगे। यानी कंपनी यहां पर दोस्तों है ना इधर बीस सितंबर दो हज़ार चौबीस के जो रिकॉर्ड डेट के अंदर है ना अपने स्टॉक इधर स्प्लिट करने जा रही है वन रेशो टेन के अंदर, जिसके अंदर अगर आप लोग देखोगे ना यहां पर दोस्तों एक जो है ना स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम है ना उस समय पर है ना इधर देखी जा सकती है। और इसी वजह से यहां पर प्राइस सेक्शन मूवमेंट भी कंपनी का ना काफी अच्छा खासा इधर है ना भैया आपको क्रिएट होता हुआ दिखाई दे जाएगा। साथ में कंपनी एक बड़ी एक्विजिशन भी की है। अगर आप लोग देखोगे यहां पर दोस्तों साठ एकड़ जो जमीन है यहां पर कंपनी जो उड़ीसा के अंदर है ना उसका यहां पर एक्विजिशन किया, और जिससे कंपनी यहां पर दोस्तों है ना आयरन और दोस्तों जो यहां पर जो मैन्युफैक्चरिंग जो है ना प्लांट्स है जो की कैपेसिटी देखोगे तो वन पॉइंट जो है ना फाइव मिलियन टन पर एनम के हिसाब से ना कंपनी यहां पर अपना बिजनेस को इधर ग्रो करेगी, और जिससे दोस्तों ये फुली है ना इनकी खुद की जो हंड्रेड परसेंट ओवन सब्सिडरी रहेगी, जिसको एमएस जो fedders electric and engineering limited है ना, उसके द्वारा यहाँ पर दोस्तों जो कंपनी का जो है ना बिजनेस है ना इधर सेटअप किया जा रहा है। और माना जा रहा है कि दोस्तों जो ये प्लांट्स है जो ये फुली ऑपरेशनल इधर हो जाएगा मार्च 2025 के अंदर, जिससे कंपनी को है ना दोस्तों आने वाले समय में रेवेन्यू सपोर्ट के अंदर अच्छा खासा इधर है ना इजाफा देखने को मिलेगा। साथ में यहाँ पर दोस्तों कंपनी का है ना अगर आप प्रॉफिट भी देखोगे ना उसके अंदर भी एक इंप्रूवमेंट है ना आने वाले समय में यहाँ पर दिखाई दे सकती है। साथ में यहाँ पर अगर हम प्रमोटर की भी बात करेंगे दोस्तों, प्रमोटर ने भी अपनी जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है यहाँ पर 2.40 से इधर बढ़ा दिया है, तो जिससे दोस्तों कंपनी के जो प्रमोटर है वो भी काफी ज्यादा मजबूत है, जिससे है ना यहाँ पर कंपनी के अंदर है ना दोस्तों एक उछाल है, एक प्राइस एक्शन मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है। साथ में अगर हम दोस्तों प्रॉफिट की यहाँ पर बात करते हैं तो सेल्स ग्रोथ आप लोग देखिए मार्च 2022 के अंदर ये छियानवे करोड़ थी, मार्च तेईस के अंदर 132 करोड़, जबकि मार्च 24 के अंदर ये ना 542 करोड़ पहुंच गई। तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ है ना आपको दोस्तों वाई ओ वाई यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर है ना कंटिन्यू आपको बढ़ती हुई दिखाई दे रही होगी। साथ में नेट प्रॉफिट अगर आप लोग देखो मार्च तेईस के अंदर 21 करोड़ था, मार्च 24 के अंदर चौरानवे करोड़ हो गया, जबकि टीटीएम इसका 108 करोड़ इधर पहुंच गया। तो कंपनी का यहां पर दोस्तों आपको जो प्रॉफिट है, जिसको हम पीएटी बोलते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, वो भी कंटिन्यू आपको ना ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर है ना ग्रो होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कंपनी का प्राइस एक्शन मूवमेंट, साथ में दोस्तों फाइनेंशियल देखोगे तो काफी मजबूत गति के साथ है ना हमें आगे बढ़ते हुए यहां पर दिखाई दे रहे हैं। कंपनी अगर हम दोस्तों एडवांस प्राइस सेक्शन चार्ट को देखेंगे तो एक रेजिस्टेंस जोन है ना कंपनी ने यहाँ पर फेस किया था नौ सौ पैंतालीस रुपए के आसपास। जैसे यहाँ पर रेजिस्टेंस जोन इधर ब्रेक हुआ तो आप लोग देख सकते हैं कि कंटिन्यू है ना पांच छह दिनों से ना एक स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम है ना यहाँ पर आपको ट्रेड होती हुई दिखाई दे रही है। और इसी वजह से आप लोग देख सकते हो कि तीन दिन का अगर आप प्राइस सेक्शन चार्ट देखोगे तो यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग मारूबोजू जो है ना ब्यूलिश कैंडल इधर है ना बनती हुई जा रही है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अगर हम आज का लेवल इधर देखूं तो यहाँ पर ग्यारह सौ चौसठ, ग्यारह सौ पैंसठ रुपए तक का इधर लेवल टच किया और आठ परसेंट की जो अपर साइड मूवमेंट है ना कंपनी के अंदर है ना एक ही दिन के अंदर दिखाई है। तो जिस तरह से कंपनी ने यहाँ पर दोस्तों प्राइस एक्शन मूवमेंट को इधर मैनेज किया, जिस तरह से कंपनी अपने फाइनेंशियल को मैनेज कर रही है और जिस तरह से कंपनी ने नया एक्विजिशन किया, स्टॉक स्प्लिट लेकर आ रही है और प्रमोटर ने अपनी शेयर होल्डिंग पैटर्न इधर दिखाया, उस तरह से कंपनी के जो एनालिसिस है ना मुझे काफी ज्यादा मजबूत लगते हैं। लेकिन हम कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं है, आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपकी टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस या फिर आपका कोई फंड एडवाइजर है उससे सलाह जरूर ले सकते हैं। कंपनी के बारे में आपका क्या कमेंट है मुझे जरूर बताएगा। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।